इन जगहों पर जाने के लिए इनर लाइन परमिट लेना होता है। ये कानून देश दुनिया के अलग अलग हिस्सों से आए तमाम टूरिस्टों के लिए मान्य है। बताया जाता है कि ये सभी पैलेस दूसरे देशों की सीमाओं के नज़दीक स्थित हैं। ऐसे में सुरक्षा कारणों से बगैर आदेश के एंट्री नहीं मिलती है। हालाँकि परमिशन लेकर जाने वाले लोग एक तय सीमा तक ही इन क्षेत्रों में घूम सकते हैं। इसके बाद टूरिस्टों को उन स्थान को देखकर वापस लौटाना होता है। ऐसे में आज हम आपको भारत के पाँच ऐसे स्थानों के बारे में बताएँगे। इनर लाइन परमिट भारत का आधिकारिक यात्रा दस्तावेज़ है, जो देश और विदेशों के टूरिस्टों को प्रोटेक्ट एरिया में जाने के लिए परमिट देता है। मुख्यतः ये परमिट भारत में इस समय सिर्फ़ तीन राज्यों, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में ही पूर्ण रूप से लागू हैं। हालाँकि इन राज्यों के अलावा दूसरे देशों के बॉर्डर लाइन पर भी इस परमिट की आवश्यकता होती है। पहाड़ की एक ऊँची चोटी पर बसा कोहिमा भारत के उत्तर पूर्वी राज्य नागालैंड की राजधानी है, जो कि आगामी नागा जनजाति की भूमि है। इसे एशिया का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। यहाँ पर जाने के लिए इनर परमिट लाइन की आवश्यकता पड़ती है। भारत के उत्तर पूर्व में सबसे बड़े साफ़ पानी की लेक के रूप में प्रख्यात लोकतल झील में कई जगह पर भूखंड टुकड़े तैरते हुए दिखाई देती हैं। अपने इस अनोखेपन के कारण ये झील लोगों को खूब आकर्षित करती है। इस झील को देखने के लिए भी इनर लाइन परमिट लेने की आवश्यकता होती है। चांगू लेक सिक्किम का प्रमुख टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। सर्दियों में इस झील का पानी पूरी तरह से जम जाता है। हालाँकि यहाँ पर आने के लिए भी आपको इनर लाइन परमिट लेने की आवश्यकता होती है। अरुणाचल प्रदेश में इनर लाइन परमिट लागू है। इस कारण से यहाँ पर परमिशन लेकर ही आप जा सकते हैं। यहाँ पर कोई शानदार टूरिस्ट अट्रैक्शन नहीं है, लेकिन इसमें सबसे पॉपुलर ज़ीरो वैली है। इस वैली को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शुमार किया जाता है। बता दें कि इस वैली के पास ही आपातानी ट्राइब्स से जुड़े लोग रहते हैं। मिजोरम की राजधानी आइजोल में कई शानदार स्थान हैं, जिसे देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं। इसमें म्यूज़ियम, हिल स्टेशन, स्थानीय लोग और उनकी कला शामिल है। हालाँकि मिजोरम में भी इनर लाइन परमिट लागू है। इस वजह से यहाँ लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ही कोई व्यक्ति परमिशन लेकर जा सकता है। तो आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ज्ञान संहिता के ज्ञान के दीपक को जलाए रखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.